नमस्कार। दोस्तों, आप सब ये तो जानते हैं कि भगवान को सभी लोग याद करते हैं, लेकिन इस धरती में कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको स्वयं भगवान याद करते हैं। क्यों याद करते हैं? आइए उनके अनुभव से हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि परमात्मा को उसने अपने दिल में कितना बसाया है और उनके आज्ञानुसार अपने जीवन को कैसे सजाया है। आइए जानते हैं मध्य प्रदेश भोपाल जोन की हमारी प्यारी मीठी दीदी अवधेश दीदी से।
ओम शांति। सर्वप्रथम मैं आप सभी को ऐसा अनुभव सुनाना चाहूँगी जिसका शुभारंभ पिताश्री ब्रह्मा बाबा के द्वारा मुझे प्रथम बार मिला। ये बताते हुए मुझे खुशी भी हो रही है और आश्चर्य भी लग रहा है कि मेरा प्यारे शिव बाबा से बहुत प्यार था, परंतु ये विश्वास नहीं था कि भगवान निराकार शिव ब्रह्मा बाबा के तन में आकर अपना दिव्य अलौकिक कर्तव्य गीता के वायदे प्रमाण कर रहे हैं। ये विश्वास न होने के कारण मेरे मन में सैकड़ों प्रश्न थे, जिनको लेकर के मैं मधुबन में 24 जून 68 में आई थी। तब मात्र मेरी आयु तेरह वर्ष की थी। तो आपको बताते हुए मुझे खुशी भी हो रही है और आश्चर्य भी लग रहा है कि मॉर्निंग में सबसे पहले मैं हिस्ट्री हॉल में क्लास करने के लिए गई थी, लेकिन हाउसफुल था। मैं सबसे पीछे बैठी। बाबा के महावाक्य चालू हो गए थे। तो मन ही मन में प्यारे शिव बाबा से मैं ये कह रही थी कि हे भगवान, मैं, मेरा नाम अवधेश है, आज से शुरुआत होती है, मैं अपने स्कूल में सबसे आगे बैठती हूँ और मैं यहाँ सबसे पीछे बैठी हूँ। मैं मैं इस दृष्टि से यहाँ आई हूँ कि मैं आपसे दृष्टि लूँ, साकाश लूँ और मुरली को अच्छे से समझ सकूँ। क्योंकि मैं रेगुलर क्लास में नहीं जाती, कभी-कभी बहनें आती थीं तो मैं क्लास में जाती थी। बस मैं इतना कह ही रही थी तो मैंने ये कहा, आप तो भगवान हो, आप सबकी मनोकामना पूर्ण करने वाले हो, क्या आप ऐसा कर सकते हो कि मुझे पीछे से आगे बुला लो?
तो आपको सुनकर के आश्चर्य लगेगा, बाबा के महावाक्य चल रहे थे और चलते चलते बाबा ने बोला कि जो पीछे बच्ची बैठी है उसको आगे बुलाओ। कुमार का बच्ची थोड़ा खिसकना, गुलजार बच्ची थोड़ा खिसकना, बच्ची को बैठाओ। तो सही में मैं आगे आई और आगे आकर के मैंने महावाक्य सुनना शुरू किया। बस सुन, सुनने के लिए तैयारी में डायरी पेन निकाल रही थी तो बाबा ने एकदम कहा कि बच्ची, जो महावाक्य बाबा सुनाएँगे वो स्टेज पर बैठ करके रिपीट करना। बाप रे बाप, मैं तो इस तल्लीनता के साथ बैठी थी कि मैं दृष्टि लेती रहूँ और अपने अंदर शक्तियों को भरती रहूँ। लेकिन अब तो मेरे चारों तरफ से कर्मेंद्रियाँ खुल गई, दिमाग के कपाट भी खुल गए, क्योंकि अटेंटिव होकर के मैं सुन रही हूँ और लिख भी रही हूँ और याद भी कर रही हूँ और दृष्टि भी ले रही हूँ। ऐसे करते मैंने आठ नौ पॉइंट तैयार किए और जैसे ही बाबा की मुरली पूरी हुई, बाबा गेट पर खड़े हुए, कहा बच्ची बैठो और अपने पॉइंट्स रिपीट करो। सोचिए, बाबा की स्टेज पर मैं बैठी, बाबा ने मुझे बिठाया, कितना बड़ा मेरा सौभाग्य था और कितनी खुशी की बात कि जो मुरली मुझे समझ में नहीं आती थी उस मुरली को मैं रिपीट कर रही हूँ। तो जैसे भी डरते सहमते सकुचाते मैंने आठ नौ पॉइंट सुनाए और बाबा ने जोर जोर से तालियाँ बजाई, सारी सभा ने तालियाँ बजाई। फिर क्या होता है कि बाबा ने कहा बच्ची जितने दिन तुम यहाँ रहोगी उतने दिन मुरली के बाद मुरली रिपीट करोगी। तो सच में बाबा ने तो मुझे मास्टर मुरलीधर बना दिया। वो दिन और आज का दिन मैं किसी भी कीमत में मैंने ये दृढ़ संकल्प लिया कि मुझे कभी मुरली मिस नहीं करनी है। मैं डेट बाय डेट मुरली सुनती पढ़ती, अगर कहीं से भी कोई ट्रैफिक में कहीं कारण से अगर मेरी मुरली मिस हो जाती, कहीं से भी ढूंढ के मैं मुरली ज़रूर पढ़ती और नोट करती और पॉइंट्स को याद करती। तो साकार बाबा ने मुझे सात दिन के अंदर रेडीमेड एक अच्छी आदर्श ब्रह्मा कुमारी बनने का वरदान भी दिया और प्रैक्टिकल पार्ट भी प्ले किया। तो मैं अपने मन से आज भी उस बात के लिए, उस वरदान के लिए अपने आप को तो कोटि कोटि बधाइयाँ देती हूँ, पर प्यारे बाबा को किन शब्दों में कहूँ कि भगवान का मेरे से कितना प्यार है। आते ही मुझे बाबा ने मंच पर बिठाया और मास्टर मुरलीधर बनने का वरदान दिया। ओम शांति ओम शांति ओम शांति।